नमस्कार किसान भाइयों, मैं प्रदीप धारीवाल, गाँव जगुआ खुर्द, जिला अमरोहा, यूपी से। किसान भाइयों, मेरे पास बहुत लोग, बहुत किसानों के फ़ोन आ रहे हैं कि भाई ये सही समय क्या है amrud ka bhag का, कि हम पेड़ किस टाइम लगाएँ या amrud ka bhag हमें किस टाइम लगाना चाहिए। तो भाई इसके लिए ऐसा है, कोई से भी टाइम आप लगा सकते हो, किसी भी टाइम। पहले लोग कहते थे कि हमें बरसात में लगाना चाहिए, जुलाई अगस्त में। भाई ऐसा कुछ नहीं है। कुछ पेड़ हमारे होते हैं, जैसे पपीता हुआ, आम हुआ, इनके बाग के, इनका जो हम खेत में पौधे लगाएँगे, ये बाग लगाएँगे, तो इस, ये पपीता भी ठंड से मर जाता है। पाला जो है वो पपीते को मार देता है और आम पर भी बहुत, आम के जो छोटे पेड़ होते हैं उन्हें भी पाला सुखा देता है। amroud पर कोई असर पाले का नहीं होता, कितनी भी सर्दी हो, कितना भी पाला पड़े या कितनी गर्मी हो, amroud पर फ़र्क नहीं पड़ता। amrud का पौधा आप किसी भी टाइम लगा सकते हो, amrud ka bhag किसी भी टाइम लगा सकते हो। बल्कि और अच्छा होता है सर्दियों में तो क्या होता है कि हमारा पौधा तो नहीं ग्रोथ करता इतनी ज़्यादा, लेकिन उसकी जड़ें बहुत अच्छी विकास कर लेती हैं। और जैसे ही हल्की सी गर्मी शुरू होती है फरवरी में, तो तब पौधा बहुत तेज़ी से चलना शुरू हो जाता है। तो किसी भी टाइम आप लगा सकते हो, अगर इस टाइम भी लगा रहे हो तो तब भी कोई दिक्कत नहीं है आपसे। और फरवरी तक उसकी जड़ें इतना अच्छा विकास कर लेंगी कि आप फिर पौधे को कोई दिक्कत ही नहीं होगी। फरवरी लगते ही, स्टार्ट होते ही पौधा बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। वैसे भी आप किसी भी टाइम लगा सकते हो। ये हाँ, वैरायटी इतनी बढ़िया है advance Taiwan pink कि इतनी तेज़ी से पेड़ चलता है, इतनी तेज़ी से चलता है कि आप पूछो ना, छः महीने में ये लगभग पाँच फीट का पेड़ हो जाता है। फसल तो शुरू में तीन महीने में ही आ जाती है। दूसरी जो फसल आएगी हमारी छः महीने में, वो अच्छी फसल आती है। पहली वाली क्या होता है, एक आध किलो amroud आता है एक पेड़ पर, तो पहली तो आप मान के चलो ना चलो, लेकिन दूसरी फसल से स्टार्टिंग हो जाती है। पाँच सात किलो amroud एक पेड़ पर ज़्यादा ही दस किलो तक आ जाते हैं। तो आप किसी भी टाइम लगा सकते हो, कोई इशू नहीं है। और इसका पौधा बहुत बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है, ये किसी चीज़ से नहीं मरता। अगर हमारे खेत में पानी की सुविधा नहीं है और गर्मियों में भी ये पंद्रह दिन तक पानी झेल जाता है। झेल क्या मतलब बड़ा पेड़ अगर हो जाता है हमारा तो ज़्यादा टाइम भी, अगर छोटे-छोटे पौधे हैं तब भी वो हमने बाग लगाया ही है और किसी वजह से पंद्रह दिन तक पानी ना मिले तब भी कोई बात नहीं है। पौधे की ऊपर की कोपल भी अगर मुरझा जाए तब पानी तब भी मिलता है, तो भी वो सूखता नहीं है। तो बहुत ही मजबूत पेड़ है, लेकिन बात फिर मैं वही कहूँगा कि आप ओरिजिनल लगाएँ, क्योंकि वही बाग जो है वो बच्चों की तरह पलता है। आजकल ऐसा नहीं है, आवारा पशुओं से बचाना, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, टाइम भी लगता है। तो ओरिजिनल पेड़ ही लगाएँ, जिससे आप, क्या होता है कि हम लोकल पेड़ लगा तो लेते हैं, लेकिन बाद में पछताते हैं, वो एक दो साल क्वालिटी रहती है बस। फिर ना ही वो क्वालिटी रहे और ना ही वो इतना फल आए हमारे पौधे पर। तीन फ़सलें भी नहीं आ पाती फिर, एक दो साल ही आती हैं। फिर लोकल तो वो जो हमारा लोकल है वो तो बेकार है, उसका ना लगाएँ। आप इससे तो बाग ना लगाएँ, क्योंकि पहले आप शुरू के छः महीने बाग लगाने में मेहनत करोगे, कोई आमदनी भी छः महीने नहीं होगी, और उसके बाद आपका अगर पेड़ लोकल निकलता है तो फिर वो एक साल या दो साल रखने के बाद आप कटवाओगे या फिर पछताओगे कि ये नहीं लगाना था, ये लॉस में जाओगे तो भाई वो भी ठीक नहीं है कि आप बाद में पछताओ, इससे तो ना लगाओ। अगर लगाओ तो भाई ओरिजिनल लगाओ, वरना ना लगाओ। अब मैं आपको <clears throat> क्यों बता रहा हूँ ये कि ओरिजिनल लगाओ, मेरा इसमें कुछ लेना देना नहीं है। बस ये है भाई, किसान, हर आदमी तो किसान के ऊपर डिपेंड है। किसान किसान को लूटने में लगा हुआ है हर आदमी। मिल वाले हों, गन्ना मिल वाले हों, हमारी वो दवाइयों वाले हों, दुकानों वाले हों, नर्सरियों वाले हों, कोई भी हो, सब किसानों पे लगे हुए हैं। तो भाई किसान जो है वो खुद ही घाटे में चला है, बच्चों की फ़ीस तलक के खर्चे पूरे नहीं हो रहे। तो भाई मैं तो इसलिए बता रहा हूँ भाई, किसान अगर बाग लगाना चाह रहे हैं तो ओरिजिनल लगाएँ, ओरिजिनल पेड़ लगाएँ, अच्छा लगाएँ, बहुत जल्दी आपकी आमदनी शुरू हो जाएगी। और मतलब मैं आपको बार बार ये बात हर वीडियो में मैंने बोला है कि भाई पेड़ ओरिजिनल लगाओ। तो पता यहाँ हमारे, मैंने ये बोला था कि आप कोलकाता से ही मिलेगा ओरिजिनल, कोलकाता से लाएँ। तो हमारे ज़िले वाले नर्सरियों वाले सब नाराज़ हैं इस बात पे। बहुत के फ़ोन आ चुके हैं कि भाई हमारे पास भी है और Taiwan pink है, ये है, वो है, और आपने ये कहा कि ओरिजिनल नहीं है, ऐसे वैसे। उनके भाई अब मैं उन्हें क्या बताऊँ यार, मैंने कहा चलो छोड़ो कोई नहीं। बताऊँ असलियत में क्या होता है, <clears throat> मैं यहाँ बहुत सारी नर्सरियों पे देख चुका हूँ, ओरिजिनल नहीं है। मैं फिर बोलूँगा, चाहे वो नर्सरी वाले नाराज़ हो जाओ या फिर वो दवाइयों की दुकान वाले नाराज़ हो जाओ, मेरे पर इनका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन किसान ना लुटना चाहिए।
मेन बात है, एक तो किसान खुद ही घाटे में नुकसान में चल रहा है। अब आप इन्हें शर्म भी नहीं आती लूटते हुए, पता ना ना नर्सरी वालों को आए और ना दवाइयों वाले दुकान वालों को आए, क्योंकि एक गरीब को क्या लूटना। और किसान कितना भी मालदार हो, कुछ भी हो, लेकिन भाई किसानी में, खेती खेती में बहुत पूरे नहीं हो रहे, वो गरीबी मानो उसे, गरीबी है। तो उस, उसके बारे में मैं यही बताऊंगा कि इसलिए मैं सबकी आंखें खोल रहा हूँ किसानों की, कि ना लूटें यहाँ, ओरिजिनल लगाएं। अब क्या होता है, दवाइयों, ऐसी दुकानों की बात है, हम जो है वो दुकान पे जाएंगे कि भाई हमें, हमारे यहाँ ये रोग है थोड़ा सा और आप दवाई बता दो, तो वो कॉपी पेंसिल उठाएंगे और पचास आइटम बता देंगे तुम्हें। पाँच हज़ार से कम तो मतलब ही नहीं है कि आप दुकान से आ जाओ। दस तरह की दवाई जिसकी ज़रूरत है वो भी, जिसकी नहीं है वो भी आपको चेप देंगे भाई। इसलिए <clears throat> मैं अपने तरीके से बताता हूँ कि हमें amrud के बाग में किसी दवाई की, किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। बस हमें लगाने का तरीका सही होना चाहिए। हमें गोबर की खाद डालो लगाते टाइम। पहले तो सबसे पहले अगर हमें बाग amrud का लगाना है, खेत को इकसार कराओ, कंप्यूटर मंजा लगाओ, इकसार कराओ बहुत अच्छे से उसे, और उसके बाद टोटल खेत में पिसा हुआ चूना आप बखेर दो, लगभग एक बीघे में एक गट्टा बखेर दो, और एक से एक से डेढ़ बीघे तक एक गट्टा बखेर दो, और उसके बाद उसकी जुताई करके पानी दो, तब आप amrud का बाग लगाओ। जिससे क्या होगा कि हमारे खेत में कैल्शियम भरपूर मात्रा में हो जाएगा, और सबसे ज़्यादा ज़रूरत amrud को कैल्शियम की होती है। अब जब हमारे बाग में पहले से ही कैल्शियम है तो हम बाद में क्यों जाएंगे दुकान पे कि बाद में क्या होगा कि आप कैल्शियम लेने जाओगे, वो कैल्शियम के साथ और भी आइटम दे देंगे, खाद भी दे देंगे, फिर ये लगाओ, ये लगाओ, ये लगाओ। तो भाई पहले ही अपने खेत में कैल्शियम पूरा कर दो। सबसे ज़्यादा ज़रूरत amrud को कैल्शियम की होती है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ऐसी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं फ़ोन पर या पर्सनल बैठ के बताते हैं। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी फिर। तो मतलब पहले से ही हम अगर तरीके से करेंगे, बाग हम तरीके से करेंगे, तो उसमें ज़रूरत नहीं है किसी भी खाद या किसी भी दवाई या किसी भी स्प्रे की कोई आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस हाँ, अगर कोई लगा रहा है बाग तो वो फ़ोन करके मुझसे पूछ ले कि भाई हमारी लगाने का मन है, तो मैं उसे बताऊंगा कि किस टाइम क्या खेत में, क्योंकि चूना ऐसा है, अब हम बाद में हमारा बाग लग गया तो हम नहीं डाल सकते खेत में, क्योंकि वो पेड़ों को सुखा देगा। अब बाद में नहीं डालोगे तो कैल्शियम कैसे पूरा करोगे खेत का? फिर तो दुकानों पे ही जाओगे। तो भाई लगाने से पहले आप मुझसे मिलें, आएँ, बाग देखें, पूरी जानकारी लें, बैठें। उसके बाद आप लगाओगे तो आपको किसी दवाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका बाग मात्र छः महीने में टॉप बिल्कुल बिंदास बाग हो जाएगा। फिर आपकी आमदनी शुरू हो जाएगी। अब छः महीने तो किसान इंतज़ार कर ही सकता है आमदनी के लिए, क्योंकि हम गन्ना भी बो रहे हैं तो उसका पैसा भी तो एक साल बाद ही शुरू हो रहा है, एक साल की खेती गन्ने की भी। ये तो फिर भी छः महीने का है और मेहनत गन्ने से तिहाई मेहनत नहीं है इसमें। क्या करना है मेहनत के लिए हमें? कुछ नहीं करना, बस शुरू के छः महीने पेड़ की जड़ की घास ख़त्म कर दो। इतनी घास ना हो कि हमें पता चला पेड़ छोटे छोटे हैं, एक दो महीने के लगे हुए और घास उनसे ऊपर है। नहीं नहीं नहीं, मतलब वो छः महीने की देख रेख है बस। आप पेड़ के जड़ की घास पूरे खेत में चाहे कुछ भी करते रहे हो आप, कुछ कोई सी भी फसल बोलो, छोटी कुछ भी कर लो, लेकिन पेड़ के जड़ की घास साफ कर दो बस। जिससे क्या होगा, एक तो हमारे पेड़ को कोई कीड़ा नहीं लगेगा जो घास के द्वारा लग जाते हैं, और घास भी साफ हो जाएगी और हमारे पेड़ की नलाई भी हो जाएगी। जितनी जैसे नलाई होगी उस वैसे ही पेड़ बहुत तेज़ी से बढ़ता है। तो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो बहुत ज़रूरी हैं, हमें बाग लगाने से पहले हमारी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, और जानकारी होगी तभी आप इन दवाइयों से बच पाओगे, हमें ये बेफालतू के खर्चे बच जाएंगे फिर। तो भाई ये हम कोई नर्सरी वाले तो है नहीं कि आपको उठाया पेड़ दे दिया और कोई मतलब नहीं है हमें कि क्या हो ना हो, सूखे या चले ना चले या एक साल में होता, ऐसा कुछ नहीं है भाई। आप पहले सब लोग जानकारी लेकर ही बाग लगाएं अमरूद का। तो इसमें जानकारी से हमें बहुत सारी, बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक तो हमारा बाग बहुत जल्दी तैयार हो रहा है, दूसरा हमारी दवाइयाँ नहीं लग रही, तो बहुत पैसे की भी बचत है, बहुत चीज़ें हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि हम बाग लगा के भूल गए और हो जाएगा एक दो साल में। नहीं नहीं, आजकल तो बहुत ज़रूरी है कि ये बहुत जल्दी हमें आमदनी जिस चीज़ से होगी वही चीज़ हम कर रहे हैं। तो सभी किसान भाइयों को मैं फिर यही कहूँगा कि भाई सबसे पहला ध्यान तो यही रखें कि हम जहाँ कोलकाता से मंगाएं, पेड़ ओरिजिनल मंगाएं। दूसरी बात यह है कि बाग लगाने से पहले हमें पूरी जानकारी होनी चाहिए।
कि हमें बाग लगाने से पहले क्या करना है और क्या नहीं करना, उससे हमारा बाग बहुत जल्दी तैयार होता है। तो भाई, ये ऐसी ऐसी बहुत सारी बातें हैं, फिर आपको फिर वीडियो में बताऊंगा या आप फ़ोन कर सकते हैं। अगर कोई बाग लगाने का इच्छुक है, amrud ka bhag लगाना चाह रहा है तो वो फ़ोन करे, पहले पूरी जानकारी ले, उसके बाद लगाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अच्छा आप नंबर लिख लीजिए मेरा, अगर किसी के पास नंबर, वैसे तो अधिकतर किसानों के पास नंबर हो चुका है, क्योंकि मेरे पास कम से कम सौ फ़ोन दिन में हर रोज़ आ रहे हैं जानकारी लेने के लिए। कम से कम है मतलब सारा दिन फ़ोन बजता ही रहता है। तो ठीक है, फिर भी अगर किसी के पास नहीं है नंबर तो आप नंबर नोट कर सकते हैं, क्योंकि जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। मेरा नंबर है nine zero one two nine eight double one double one. Thank you किसान भाइयों, अगर किसी को कोई जानकारी चाहिए तो आप फ़ोन कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।